हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel maths Vatika में। दोस्तों मैं हूं रुपेश यादव और इस वीडियो में हम लोग मैथमेटिक्स के 10 वैसे क्वेश्चन को देखेंगे जो रेलवे परीक्षाओं में बार बार पूछे जाते हैं। इससे पहले भी इस सीरीज के वीडियोज़ को हमने अपलोड किया है, जिसके प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज के क्लास को और देखते हैं पहले क्वेश्चन को। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भिन्न एक शांत दशमलव में होगा? शांत दशमलव और अशांत दशमलव से रिलेटेड क्वेश्चन 2018 के ग्रुप डी के एग्जाम में लगभग सभी पाली में पूछा गया था। तो आइए इस कॉन्सेप्ट को हम लोग अच्छी तरह से समझ लेते हैं। देखिए, शांत दशमलव किसको बोलेंगे? जिस भिन्न का मान दशमलव के निश्चित स्थान तक जाकर के रुक जाए वह शांत दशमलव में होगा, और जिस भिन्न का मान दशमलव के निश्चित स्थान तक जाकर के न रुके वह अशांत दशमलव में होगा। जैसे अगर हम भाग करें एक में चार से, तो जब आप एक में चार से भाग करिएगा तो इसका मान होगा जीरो दशमलव दो पाँच। भाग करके आप चेक कर सकते हैं जीरो दशमलव दो पाँच। तो यह दशमलव के निश्चित स्थान तक जाकर के रुक गया तो यह आपका क्या होगा? शांत दशमलव होगा। जिस भिन्न का मान दशमलव के निश्चित स्थान तक जाकर के रुक जाए वह भिन्न आपका शांत दशमलव में होगा। लेकिन अगर आप भाग करते हैं एक में तीन से, तो जब आप एक में तीन से भाग करिएगा तो इसका मान होगा जीरो दशमलव तीन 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 डॉट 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 डॉट, मतलब तीन लगातार आते रहेगा। तो कहने का मतलब यह है कि इस भिन्न का मान दशमलव के निश्चित स्थान तक जाकर के नहीं रुका है, अतः यह आपका शांत दशमलव नहीं होगा, मतलब यह क्या होगा? यह अशांत दशमलव होगा। तो ऊपर वाला आपका शांत दशमलव, नीचे वाला आपका क्या है? अशांत दशमलव है। ठीक उसी प्रकार से अगर हम दो में भाग करें पाँच से, तो दो में जब आप पाँच से भाग करिएगा तो इसका मान हो जाएगा जीरो दशमलव चार। देखिए दशमलव के निश्चित स्थान तक जाकर के यह रुक गया तो इसका मान किस में होगा? शांत दशमलव में होगा। क्लियर हो गया? तो शांत और अशांत दशमलव को आप पहचान ले हुए। अब एग्जाम में जो क्वेश्चन देता है वह भिन्न के फॉर्म में देता है और हमें उसमें पहचानना होता है कि इसमें से कौन शांत दशमलव में है और कौन अशांत दशमलव में। तो ध्यान से समझिएगा, जिस संख्या के बट्टा में है ना, जिस संख्या के बट्टा में या तो दो का पावर एन हो या फिर पाँच का पावर एन हो, या तो दो का पावर एन हो या पाँच का पावर एन हो या फिर यह दोनों हो, तो वह संख्या जो होगा है ना, वह संख्या जो होगा, वह भिन्न जो होगा वह शांत दशमलव में होगा, और इसके अलावा अगर कोई दूसरा होगा तो वह आपका अशांत दशमलव में होगा। दो का पावर एन कहने का मतलब दो का पावर एक दो होगा, दो का पावर दो चार होगा, दो का पावर तीन आठ होगा, दो का पावर चार सोलह होगा, दो का पावर पाँच बत्तीस होगा। इसी तरीके से अगर किसी संख्या के बट्टा में दो मिले, चार मिले, आठ मिले, सोलह मिले, बत्तीस मिले, चौंसठ मिले, यानी दो का पावर एन के फॉर्म में मिले तो वह निश्चित रूप से शांत दशमलव में होगा। या फिर बट्टा में पाँच का पावर एक यानी पाँच मिले, पाँच का पावर दो यानी पच्चीस मिले, पाँच का क्यूब यानी एक सौ पच्चीस मिले, इस तरीके का संख्या मिले, बट्टा में अगर इस तरीके का संख्या मिले तो वह भी क्या होगा? शांत दशमलव में होगा।
या फिर इस दोनों का गुणनफल, दो के पावर एन और पाँच के पावर एन का गुणनफल, यानी दो गुने पाँच दस मिले, या फिर दो गुने दो गुने पाँच, है ना, चार पंचे बीस मिले, या फिर दो गुने पाँच गुने पाँच, इस तरीके से भी मिले तो वह भी क्या होगा, शांत दशमलव में होगा। लेकिन दो और पाँच के अलावा कोई संख्या अगर बट्टा में आ जाए, एक बार भी कोई दूसरा संख्या बट्टा में आ जाए, जैसे बट्टा में तीन आ जाए, बट्टा में सात आ जाए, बट्टा में ग्यारह आ जाए, कोई भी संख्या आ जाए तो उसका मान आपका क्या होगा, आसान दशमलव में। जैसे एक दो क्वेश्चन हम लोग पहचानते हैं। पहला क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे, अगर हम आपसे कहें कि पाँच बट्टा पाँच बट्टा चालीस, इसको पहचानिए, इसका मान जो होगा वह शांत दशमलव में होगा या अशांत दशमलव। तो बट्टे वाले, बट्टा वाला वैल्यू को देखिए, चालीस के लिए हम क्या लिख सकते हैं, आठ पंचे चालीस, तो आठ के लिए दो का क्यूब और चालीस के लिए पाँच। देख लीजिए यहाँ पे दो का पावर एन है, पाँच है, केवल दो और पाँच है बट्टा में, यानी इसका मान शांत दशमलव में होगा, दशमलव के निश्चित स्थान तक जाकर के इसका मान निकल जाएगा। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन लेते हैं, सात बट्टा सात बट्टा अगर हम लेते हैं 125, तो 125 को देखिए यह क्या है, पाँच का क्यूब है, मतलब इसका मान भी शांत दशमलव में हो जाएगा। उसी तरीके से अगर हम लेते हैं आपका यहाँ पे ग्यारह बट्टा, अगर हम यहाँ पे लेते हैं ग्यारह बट्टा तैंतीस, है ना, ग्यारह बट्टा हम क्या लेते हैं यहाँ पे तैंतीस नहीं कोई और संख्या ले लेते हैं, चलिए चौबीस ले लेते हैं। अब इसके वैल्यू को देखिए, चौबीस को तोड़िए जरा सा, चौबीस को तोड़िएगा तो आठ तिरिक चौबीस, तो आठ के लिए दो का क्यूब, यही चौबीस होगा ना, आठ तिरिक चौबीस, चौबीस दो का क्यूब गुने तीन। अब बट्टा में क्या आ गया आपका, तीन भी आ गया, तो जिसके भी बट्टा में तीन आ जाएगा उसका मान अशांत दशमलव में हो जाएगा। तो यह हमारा अशांत दशमलव में है, बाकी सभी क्या है, शांत दशमलव में है। तो शांत दशमलव का पहचान क्या हो गया कि जिस संख्या के बट्टा में दो का पावर एन या पाँच का पावर एन या दो या पाँच का गुणनफल होगा, वह आपका क्या होगा, वह दो का पावर एन और पाँच के पावर एन का गुणनफल होगा, वह आपका होगा शांत दशमलव में, रेस्ट जो भी होगा वह आपका अशांत दशमलव में होगा। अब इस क्वेश्चन में पहचानिए, देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, अगर वैल्यू कट रहा है तो काटेंगे, तो छः से इसको काटिए, छः से काटिएगा, देखिएगा क्या वैल्यू होगा, छः से काटेंगे तो छः दूना बारह, छः चौके चौबीस, कितना मान आया, एक बट्टा चौबीस मान आया। अच्छा चौबीस में देखिए एक बट्टा चौबीस, अब तो वैल्यू कटेगा नहीं, और चौबीस में तो तीन मिलेगा, चौबीस को जब आप तोड़िएगा तो तीन मिलेगा, तो बट्टा में तीन आ रहा है, मतलब कि यह आपका शांत दशमलव नहीं होगा। उसी तरह से बारह को तोड़िए, बारह गुने बारह एक सौ चौवालीस, ऊपर में क्या है आपका एक और नीचे में क्या है बारह, इसको तोड़िएगा तो भी बट्टा में तीन आएगा, दो दूना चार तिया बारह, बट्टा में तीन आया, मतलब यह आपका शांत दशमलव नहीं होगा। हमें शांत दशमलव को, को खोजना है। ठीक है, अगला देखिए तीन बट्टा एक सौ चौवालीस, तीन से काटिए तीन चौके बारह, है ना, ऊपर में तो जो वैल्यू है वो तो रहेगा ही आपका, ऊपर में है ना, यहाँ पे काटते हैं तीन चौके बारह, दो बचेगा आपका, तीन अठे चौबीस, एक बट्टा अड़तालीस, अड़तालीस को भी तोड़िए सोलह तीन अड़तालीस, यहाँ भी बट्टा में तीन आया, यह भी आपका क्या होगा, यह भी सात दशमलव नहीं होगा।
नौ बट्टा एक सौ चौवालीस इसको काटिए, एक बट्टा सोलह, सोलह नमा एक सौ चौवालीस, एक बट्टा सोलह होगा। देखिए बट्टा में दो का पावर कितना है, सोलह मतलब दो का पावर चार है, केवल दो का पावर चार है। तो इसका मतलब है कि इसका मान किसमें होगा, इसका मान आपका शांत दशमलव में होगा। तो जिस भिन्न के बट्टा में दो का पावर एन हो या पाँच का पावर एन हो या फिर इस दोनों का गुणनफल हो, वह आपका शांत दशमलव में होगा। रेस्ट जो भी होगा वह आपका अशांत दशमलव में होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए, यह क्वेश्चन भी बहुत सिंपल है लेकिन बहुत ही ज़्यादा रिपीट करता है। देखिएगा यहाँ पे क्या है, बयालीस सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना होगा, पैंसठ होगा, यह दे रखा है। अब हमें इस दोनों का योगफल बताना है, तो बयालीस दशमलव दो पाँच का मान क्या होगा, तो देखिए बयालीस सौ पच्चीस का वर्गमूल पैंसठ, ठीक है, बयालीस सौ पच्चीस का वर्गमूल क्या है, पैंसठ। तो यहाँ दो अंक के बाद दशमलव है, वर्गमूल करेंगे तो एक अंक के बाद दशमलव यानी कि छः दशमलव पाँच। बयालीस सौ पच्चीस का वर्गमूल पैंसठ, दो अंक के बाद दशमलव, वर्गमूल करेंगे तो एक अंक के बाद दशमलव। किसी भी संख्या का जब वर्गमूल करते हैं, है ना, तो अंदर में अगर दो अंक के बाद दशमलव बाहर निकालेंगे तो एक अंक के बाद अंक, अंदर में अगर चार अंक के बाद दशमलव बाहर निकालेंगे तो दो अंक के बाद। अब यहाँ पे देखिए पहले बयालीस सौ पच्चीस का वर्गमूल बताइए कितना होगा, पैंसठ। अब अंदर में देखिए चार अंक के बाद दशमलव बाहर निकालेंगे दो अंक के बाद दशमलव, जीरो दशमलव छः पाँच। अब हमें क्या करना है, इस दोनों को हमें जोड़ लेना है, तो जोड़ लीजिए। जब आप इस दोनों को जोड़िएगा तो ध्यान से देखिए छः दशमलव पाँच, पाँच के बाद कोई संख्या नहीं है तो हम जीरो ले दिए, क्योंकि यहाँ दशमलव के बाद दो अंक है तो इसको भी दशमलव के दो अंक के फॉर्म में हम लोग कन्वर्ट कर दिए। और वैसे भी दशमलव के बाद जीरो डालने से उसके मान में कोई अंतर नहीं होता, इसका तो कोई वैल्यू नहीं है। अब इसमें हमें जोड़ना है जीरो दशमलव कितना, हमें जोड़ना है इसमें छः पाँच, ऐड करिए पाँच छः पाँच ग्यारह, एक हासिल एक, पॉइंट है तो पॉइंट छः और एक सात, सात दशमलव एक पाँच, यही हमारा आंसर होगा। तो आंसर इस क्वेश्चन का आपका क्या होगा, विकल्प डी हो जाएगा, है ना। इसका वैल्यू पैंसठ, तो यहाँ पे दो अंक के बाद दशमलव वर्गमूल करेंगे एक अंक के बाद दशमलव, चार अंक के बाद दशमलव वर्गमूल करेंगे दो अंक के बाद दशमलव, और फिर इन दोनों वैल्यू को आपस में हम ऐड कर देंगे। अगले क्वेश्चन में आइए, नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन देखिए क्या बोला है। बोला है तीस लीटर नमक के घोल में पाँच प्रतिशत नमक है। देखिए 30 लीटर नमक के घोल में, या जो 30 लीटर नमक का घोल है इसमें 5 प्रतिशत नमक है, यानी 30 लीटर का 5 प्रतिशत इतना क्या है इसमें, इतना इसमें नमक है। नमक का मात्रा निकाल लिए। अब आगे बोला है कि इस घोल में कितना लीटर पानी मिलाए, घोल कितने लीटर का है, 30 लीटर का, इसमें कितना लीटर पानी मिलाए तो नहीं पता है, तो हम मान लेते हैं कि इसमें हम एक लीटर पानी मिला देते हैं। पहले से जो 30 लीटर का घोल था उसमें 5% नमक था, अब इसमें कितना पानी मिलाए तो 30 लीटर के घोल में हम मान लिए कि माना कि 1 लीटर पानी मिलाए ताकि परिणामी घोल में नमक 3%, मतलब इसमें नमक कितना होना चाहिए 3%, इसका कितना परसेंट, इसका 3% जो है वो आपका नमक होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इस घोल में नमक का मात्रा इतना, इस घोल में नमक का मात्रा इतना, और दोनों जगह नमक का मात्रा क्या होगा, बराबर होगा। दोनों जगह नमक का मात्रा क्या होगा, बराबर होगा। बराबर क्यों होगा, तो देखिए तीस लीटर में नमक का मात्रा पाँच परसेंट था, नमक का मात्रा यहाँ पे निकाले हैं, और अगली बार इसमें हम पानी मिलाए हैं, अगली बार हम क्या मिलाए हैं, इसमें पानी मिलाए हैं। तो पानी मिलाएंगे तो नमक का मात्रा तो उतना ही रहेगा, पानी मिलाने से घोल का मात्रा बढ़ेगा, है ना, नमक पानी का मात्रा बढ़ेगा बट नमक का मात्रा तो उतना ही रहेगा। तो जब हम पानी एक लीटर मिलाएं तो अब जो यह विलयन बना है इसमें नमक का मात्रा तीन परसेंट और यहाँ जो नमक का मात्रा होगा वह पहले वाले नमक के मात्रा के बराबर होगा, क्योंकि हमेशा जो भी चीज़ हम मिलाएंगे उसका मात्रा बढ़ेगा, जो नहीं मिलाएंगे उसका मात्रा कांस्टेंट रहेगा। जैसे दूध और पानी का आपका मिश्रण है, अगर हम इसमें दूध मिलाएंगे तो मिश्रण का मात्रा बढ़ेगा, दूध का मात्रा बढ़ेगा, बट पानी का मात्रा उतना ही रहेगा। अगर हम पानी मिलाते हैं दूध और पानी के मिश्रण में, अगर हम पानी मिलाते हैं तो पानी का मात्रा बढ़ेगा, मिश्रण का भी मात्रा बढ़ेगा, लेकिन दूध का मात्रा उतना ही रहेगा। तो यहाँ पे मिलाया गया है पानी, इसलिए दोनों जगह नमक का मात्रा बराबर। अब इस क्वेश्चन को सोल्व कर लीजिए, सिंपल सा, प्रतिशत यहाँ भी है, प्रतिशत यहाँ भी है, कैंसिल, तीन इधर गुना में, इधर आएगा तो भाग में, तीन से काटेंगे तो इसको दस, दस गुने पाँच क्या होगा पचास, पचास बराबर तीस प्लस एक्स। अब आप देख के बता दो कि एक्स का वैल्यू क्या होगा, प्लस तीस इधर आके पचास में से घटेगा बीस, बीस बराबर एक्स, यानी एक्स का मान आपका कितना हो जाएगा, बीस लीटर हो जाएगा। तो विकल्प ए जो है ना वह आपका इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन है आपका टाइम एंड वर्क से है। बोला है ए किसी काम को छः दिनों में कर सकता है और बी उसी काम को आठ दिनों में कर सकता है। अब इतने डाटा से क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करते हैं। ए किसी काम को कर सकता है छः दिनों में, ठीक है, ए किसी काम को कर सकता है छः दिनों में और बी उसी काम को कर सकता है आठ दिनों में। अब इन दो वर्कर से हम आप निकालिए कि दोनों मिलकर काम को कितने दिनों में करेगा। तो ए छः दिन में, बी आठ दिन में, तो टोटल वर्क कैसे निकालते हैं, दोनों का एलसीएम, तो छः और आठ का एलसीएम कितना होगा चौबीस, टोटल वर्क हो गया चौबीस। अब ए चौबीस यूनिट काम छः दिन में, तो एक दिन में छः चौके चौबीस और बी एक दिन में आठ तिरिक चौबीस, टोटल चौबीस यूनिट काम हो गया। टोटल वर्क में ए के डे से भाग करेंगे, ए के एक दिन का काम, टोटल वर्क में बी के डे से भाग करेंगे, बी के एक दिन का काम। तो हम वर्कर ए और वर्कर बी के एक दिन का काम निकाल लिए। अब आगे चलिए क्या बोला है, ए किसी काम को छः दिन में, बी उसी काम को आठ दिन में। इससे आगे सी उस काम को करने में ए और बी के द्वारा सात काम करने में लिए गए समय के बराबर समय लेता है। देखिए बोला यहाँ पे क्या है कि सी इस काम को करने में ना ए और बी के द्वारा जो समय लिया गया है उसके बराबर समय लेता है। सी को कितना समय लगता है, सी को समय लगता है ए और बी के द्वारा लिए गए समय के बराबर। सी को कितना समय लगता है, सी को समय लगता है ए और बी के द्वारा लिए गए समय के बराबर। अच्छा एक चीज और यहां से समझिएगा, एक चीज आपको क्या समझना है कि दो व्यक्ति को या दो वर्कर को समय बराबर लगता है, इसका मतलब दोनों वर्कर का इफिशियंसी बराबर होगा। जैसे हम कहेंगे कि किसी काम को करने में राम को जितना समय लगा उतना ही समय श्याम को लगा। अब दोनों को समय बराबर लगा, इसका मतलब दोनों का इफिशियंसी क्या होगा, कार्य क्षमता क्या होगा, इक्वल होगा। हम बोलेंगे कि ए को जितना समय लगा उतना ही समय बी को लगा, इसका सीधा सा मतलब है कि ए का इफिशियंसी यानी कार्य क्षमता बी के कार्य क्षमता के बराबर है। क्लियर? तो यहाँ पे बोला गया है कि सी को जो समय लगता है वह ए और बी के समय के बराबर लगता है, इसका मतलब सी का जो इफिशियंसी होगा वह ए और बी के इफिशियंसी के बराबर। तो ए और बी मिलाकर एक दिन में बोलिए कितना काम करता है, सात यूनिट। ए और बी मिलकर एक दिन में कितना यूनिट काम कर सकता है, सात यूनिट। तो आप बताइए कि सी एक दिन में कितना यूनिट काम करेगा, सात यूनिट काम करेगा। ए एक दिन में चार यूनिट, बी एक दिन में तीन यूनिट, है ना। और सी का इफिशियंसी जो है वह ए और बी के इफिशियंसी के बराबर, यानी सी उतना ही काम करेगा जितना ए और बी मिलकर। तो ए एक दिन में चार, बी एक दिन में तीन, तो सी एक दिन में दोनों के योग के बराबर यानी सात यूनिट काम करेगा। बस अब क्वेश्चन आपका सोल्व हो गया। अब क्वेश्चन में क्या बोला है, यदि बी और सी मिलकर काम करे तो काम पूरा होने में कितना समय। बी और सी मिलकर काम शुरू करे तो बी एक दिन में कितना यूनिट, तीन यूनिट, और सी एक दिन में कितना यूनिट, सात यूनिट। तो दोनों मिलकर एक दिन में दस यूनिट काम करेगा और काम करना है कितना, टोटल काम कितना है, चौबीस। तो चौबीस यूनिट काम है और बी और सी मिलकर करेगा तो एक दिन में दस यूनिट काम करेगा, तो चौबीस यूनिट काम में चौबीस बट्टा दस दिन का समय लगेगा। बस क्वेश्चन आपका सोल्व हो गया। काट लीजिए दो से, ऊपर में बारह नीचे में पाँच, यानी बी और सी को इस काम को समाप्त करने में बारह बट्टा पाँच दिनों का समय लग जाएगा। टोटल वर्क ऊपर और जिस वर्कर से काम लेना है उसके एक दिन के काम से भाग, तो टोटल वर्क कितना है चौबीस और इसको लेना है बी और सी से, तो बी और सी के एक दिन का काम कितना है दस यूनिट, चौबीस में दस से भाग करिए, आंसर आपका आ जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे बोला गया है कि एक लड़के के पास कुल साठ रुपए है, टोटल एक लड़के के पास साठ रुपए है, जिसमें पाँच छः और आठ का अनुपात है, पाँच छः और आठ का अनुपात है, और इसमें एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के हैं। इसमें देख लीजिए एक रुपये वाला है, ठीक है, एक रुपये वाला है, इसके अलावा पचास पैसे और इसके अलावा पच्चीस पैसे वाला सिक्का है। तीन तरीके का सिक्का है, एक रुपये, पचास पैसे और पच्चीस पैसे। और किस अनुपात में है, पाँच छः और आठ के अनुपात में, पाँच छः और आठ के अनुपात में। अब यहाँ पे क्या दे रखा है, सिक्कों के संख्या का अनुपात दे रखा है, सिक्कों के संख्या का अनुपात इस क्वेश्चन में आपका दे रखा है। सिक्कों के संख्या में क्या अनुपात है, पाँच अनुपात छः अनुपात आठ। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
क्या बोला गया फिर से देखिए, एक लड़के के पास कुल साठ रुपए है, जिसमें पाँच, छः और आठ के अनुपात में एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के शामिल है। यानी एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्के पाँच अनुपात छः अनुपात आठ के अनुपात में रखे गए हैं, मतलब सिक्कों की संख्या का अनुपात। और वैसे भी जहां पे स्पष्ट रूप से आपको यह पता न चले कि अनुपात किसका है, है ना, सिक्कों के संख्या का अनुपात है कि मूल्य का, तो वहां पे आप संख्या का ही अनुपात समझिएगा। फिर से समझिए, जहां पे यह क्लियर ना हो पाए कि सिक्कों के मूल्यों में अनुपात है कि संख्या का, तो आप क्या लीजिएगा, संख्या में अनुपात, संख्या का अनुपात उसको समझिएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या बोला है, जिसमें पाँच, छः और आठ के अनुपात में रखा गया है, मतलब एक रुपये पचास पैसे और पच्चीस पैसे के सिक्कों के संख्या में पाँच अनुपात छः अनुपात आठ का अनुपात। क्लियर। अब क्वेश्चन में देखिए कि टोटल किसका दे रखा है, तो टोटल दिया है सिक्कों का कुल कीमत। तो सिक्कों का कुल कीमत कितना है, साठ रुपए। तो संख्या से हम सिक्कों का कुल कीमत यानी कुल मूल्य निकालेंगे। तो आइए बारी बारी से सभी सिक्का का मूल्य निकालते हैं। सबसे पहले देखिए एक रुपया वाला कितना सिक्का है, पाँच, तो इसका कीमत पाँच हो जाएगा। एक रुपया वाला जितना सिक्का उतना कीमत, एक रुपया वाला एक सिक्का, एक रुपया दो सिक्का, दो रुपया तीन सिक्का, तीन रुपये। पचास पैसे वाला जितना सिक्का उसका आधा कीमत, पचास पैसे वाला छः सिक्का है तो तीन रुपये, दो सिक्का एक रुपये, चार सिक्का दो रुपये, जितना सिक्का उसका आधा कीमत। और पच्चीस पैसे वाला जितना सिक्का होगा उसका एक चौथाई कीमत, एक चौथाई यानी बट्टा चार। तो पच्चीस पैसे वाला आठ सिक्का है तो कितना रुपया होगा, दो रुपया, क्योंकि चार सिक्का बराबर एक रुपये, तो आठ सिक्का बराबर आठ बट्टा चार यानी कि दो रुपये। तो सभी सिक्का के मूल्यों में अनुपात निकालिए, पाँच अनुपात तीन अनुपात दो। अब आप निकालिए सभी प्रकार के सिक्कों का कुल कीमत, तो पाँच तीन आठ और दो दस, अनुपात में सभी प्रकार के सिक्कों का कुल कीमत अनुपात दस होगा, जबकि रियल में सभी प्रकार के सिक्कों का कुल कीमत है साठ रुपए। देख लीजिए सभी प्रकार के सिक्कों का कुल कीमत कितना है, साठ रुपए। अनुपात में सभी प्रकार के सिक्कों का कुल मूल्य पाँच तीन आठ और दो दस, संख्या से मूल्य में आ गए दस, अनुपात दस का मान साठ, अनुपात दस का मान साठ है तो अनुपात एक का मान यहाँ से निकालिए, काटिए दस से, दस छक्कम साठ, अनुपात एक बराबर हो जाएगा छः रुपये। अनुपात एक का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, अनुपात एक का वैल्यू छः हो जाएगा, ठीक है, रुपए छोड़ दीजिए आप। अनुपात एक का वैल्यू कितना हो जाएगा, अनुपात एक का वैल्यू छः हो जाएगा। अब चलिए हमसे पूछा क्या गया है, पूछा है 25 पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करें। तो संख्या का रेशियो देखिए कहाँ पे है, ऊपर में है कि नीचे में, ऊपर में है, तो सिक्कों का संख्या ऊपर से निकलेगा। किसके सिक्कों की संख्या पूछा है, 25 पैसे, तो 25 पैसे के सिक्कों की संख्या अनुपात में कितना है, अनुपात आठ। तो 25 पैसे के सिक्कों की संख्या अनुपात में अनुपात आठ है और अनुपात एक का वैल्यू छः के बराबर, तो आठ का वैल्यू आठ गुने छः के बराबर यानी कितना हो जाएगा, अड़तालीस। तो 25 पैसे के सिक्कों की संख्या आपका 48 हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से 50 पैसे के सिक्कों की संख्या पूछता तो अनुपात एक का मान छः, तो छः का मान छः गुने छः छत्तीस हो जाता।
एक रुपए के सिक्कों की संख्या पूछता तो अनुपात एक का मान छः तो पाँच का मान पाँच गुने छः यानी कितना हो जाएगा? तीस हो जाएगा। ठीक है, चलिए पूछा गया था पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या, तो आपका क्या आंसर होगा? अड़तालीस आपका आंसर हो जाएगा। आप चाहिएगा तो नीचे वाले से भी निकाल सकते थे। नीचे वाले से कैसे निकालते? तो अनुपात एक का मान छः तो दो का मान छः दूना बारह। अब 25 पैसे वाले सिक्कों का मूल्य बारह रुपए, तो सिक्का तो अड़तालीस होगा। 25 पैसा वाला सिक्का मिला के बारह रुपए, तो सिक्का कितना होगा? अड़तालीस होगा। तो थोड़ा सा यहाँ पे ना कैलकुलेशन बढ़ जाता है, इस वजह से डायरेक्ट हम लोग सिक्का का संख्या ऊपर वाले रेशियो से निकाल लिए हैं। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। बोला है एक कुर्सी के विक्रय मूल्य पर 10% और 14% के छूट देने पर सत्ताईस रुपए का अंतर आता है। जब 10% और 14% का छूट देगा तो विक्रय मूल्य में अंतर परसेंटेज में कितना का आएगा? 4% का। किसके 4% का? जो भी उसका मूल्य होगा, तो मूल्य हम उसका मान लेते हैं एक्स, इसके 4% यानी चार बट्टा सौ के बराबर विक्रय मूल्य में अंतर आएगा, जबकि विक्रय मूल्य में अंतर कितना का दे रखा है? सत्ताईस रुपए का। बस क्वेश्चन आपका हो गया सोल्व। एक कुर्सी के विक्रय मूल्य पर 10% और 14% छूट देने पर, तो 10% और 14% अगर छूट देता है तो विक्रय मूल्य में अंतर कितने परसेंट का आएगा? 4% का। किसके 4%? जो उसका कीमत होगा, अंकित मूल्य होगा, उसके 4%। तो उसका कीमत हम मान लिए एक्स, एक्स के 4% यानी चार बट्टा सौ के बराबर विक्रय मूल्य में अंतर होगा, जबकि अंतर कितना का है? 27 का। सोल्व करिए, चार से काटिए, पच्चीस सौ के सौ। अब एक्स का वैल्यू निकालिए, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, पच्चीस गुने सत्ताईस कितना हो जाएगा आपका? छः सौ पचहत्तर। तो छः सौ पचहत्तर रुपये यही आपका किसका मान होगा? एक्स का मान। एक और देख लीजिए शॉर्ट तरीका क्या है, कितने रुपए का अंतर है? सत्ताईस रुपए का, तो सत्ताईस को ऊपर रखिए, बट्टा विक्रय मूल्य में अंतर परसेंटेज में कितना? दस और चौदह है चार का, तो बट्टा में क्या होगा आपका? चार होगा। और हमें बताना है पूरे सौ परसेंट का मान, तो हम कितना से गुना करेंगे? सौ से। यहाँ से भी आप अपने क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। डायरेक्ट यह अप्रोच है या फिर कैलकुलेशन थोड़ा करना है तो ऐसे आप कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन में। अगला देखिए क्वेश्चन क्या है। कक्षा 10 के छात्रों के लिए एक परीक्षा का आयोजन किया गया। दसवीं कक्षा के छात्रों के लिए एक परीक्षा का आयोजन किया गया। अब बोला है छियानवे प्रतिशत छात्र पास हुए। अच्छा आप सोचो जरा कि छियानवे प्रतिशत छात्र पास हुआ है, किसका? टोटल जितना स्टूडेंट उपस्थित हुआ होगा उसका छियानवे प्रतिशत पास। तो छियानवे प्रतिशत पास हुआ है, इसका मतलब टोटल स्टूडेंट का चार प्रतिशत यानी कि चार बट्टा सौ क्या हुआ होगा? सर चार बट्टा सौ तो फेल हुआ होगा। छियानवे प्रतिशत पास हुआ है, इसका मतलब चार, चार प्रतिशत फेल, चार प्रतिशत फेल यानी कि चार बट्टा सौ फेल। जबकि फेल छात्रों का संख्या कितना है? पचास। देख लीजिए बोला है पचास छात्र असफल रहा। असफल कितना रहा है? पचास छात्र असफल रहा है। देखिएगा बोला है कक्षा दस के छात्रों के लिए एक परीक्षा का आयोजन किया गया। अब इसमें बोला है कि छियानवे प्रतिशत छात्र पास हुए।
और 50 असफल, असफल यानी फेल। अब फेल कहने का मतलब कि टोटल जितना स्टूडेंट होगा उसका छियानवे प्रतिशत पास हुआ है, मतलब शेष फेल। तो शेष कितना बचेगा, छियानवे परसेंट पास हुआ है मतलब चार परसेंट। तो कुल विद्यार्थी का चार परसेंट यानी चार बट्टा सौ यानी इतना फेल किया होगा, जबकि रियल में फेल किया है पचास। अब यहाँ से आप x का मान निकालिए, आंसर आ जाएगा। चार से काटेंगे सौ को, पच्चीस चौके सौ, x का वैल्यू क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस यानी बारह सौ पचास जो है वो आपका छात्रों का कुल संख्या हो जाएगा। 1250 छात्रों का कुल संख्या हो जाएगा। डायरेक्ट सोल्व करना चाहते हैं तो असफल छात्र कितना है वास्तव में 50, परसेंटेज में कितना है छियानवे पास है, पर, आ, फेल है परसेंटेज में आपका चार, रियल में असफल 50, परसेंटेज में चार, 50 जो है वह चार परसेंट का मान है, चार से भाग करिए एक परसेंट, कुल विद्यार्थी यानी सौ परसेंट का मान सौ से गुना चार से काटिए, आंसर आपका आ जाएगा पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, बारह सौ पचास। वह भी एक तरीका है, यह भी एक तरीका है, दोनों में से कोई भी यूज कर सकते हैं, इससे आपका ज़्यादा जल्दी आंसर आ जाएगा। आगे चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नंबर नौ। यह क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा रिपीट किया है। बोला गया है दो संख्याओं में सात अनुपात ग्यारह का अनुपात और मौसा आठ, तो इनका लसा क्या होगा। अच्छा, लसा निकालना है ना, यानी कि एलसीएम निकालना है। तो संख्याओं में जब भी अनुपात दे, ध्यान से समझिएगा, संख्याओं में जब भी अनुपात दे और मौसा दे लसा पूछे, मौसा दे के लसा पूछे, तो सभी को आप आपस में गुना कर दीजिए, जो भी संख्या दिख रहा है। तो हमें संख्या दिखा है सात, इसके अलावा ग्यारह, इसके अलावा आठ, सभी को आपस में गुना कर दीजिए, यही इसका एलसीएम हो जाएगा। ग्यारह सते सतहत्तर अठे कितना हो जाएगा छः सौ सोलह, अंतिम में छः वाला एकमात्र ऑप्शन है छः सौ सोलह, यही हमारा क्या होगा आंसर हो जाएगा। संख्याओं में अनुपात देकर के मौसा देगा, लसा पूछेगा, सबको गुना कर दीजिए, आंसर आपका आ जाएगा। अब ऐसा क्यों करते हैं उसको समझ लेते हैं। दो संख्याओं में सात अनुपात ग्यारह का अनुपात, अब यह दो संख्या में सात अनुपात ग्यारह का अनुपात दे रखा है, अनुपात के अलावा क्या दिया है इसका मौसा, तो अनुपातिक संख्याओं का भी आप मौसा निकालिए, इसका भी आपको क्या निकालना है मौसा यानी एच सी एफ। तो सात और ग्यारह का मौसा कितना होगा, एक होगा, अनुपात में इसका मौसा निकला इसलिए अनुपात एक। मौसा कैसे निकालते हैं, मौसा वह बड़ी से बड़ी संख्या होता है जो दी गई सभी संख्या को काटे। तो सात और ग्यारह दोनों को काटने वाली सबसे बड़ी संख्या कौन है, तो सात और ग्यारह को कोई भी संख्या नहीं काटेगा, इसका मतलब इन दोनों को काटने वाली सबसे बड़ी संख्या एक होगी। तो सात और ग्यारह का मौसा एक, तो अनुपात में इस दोनों का मौसा अनुपात एक, जबकि रियल में इसका मौसा कितना आठ, तो अनुपात एक का मान कितना हो गया आठ हो गया। क्लियर। अब अनुपात एक का मान आठ हो गया, तो हमें इसका लसा बताना है यानी एलसीएम बताना है। तो लसा आप अनुपात में ही निकाल लीजिए कितना होगा, सात और ग्यारह का लघुत्तम अनुपात सतहत्तर होगा।
सात और ग्यारह का एलसीएम सात गुने ग्यारह सतहत्तर। एलसीएम निकालना है सात और ग्यारह का, किसी से दोनों संख्या नहीं कटेगा तो दोनों का गुणनफल एलसीएम होगा। तो अनुपात में है एलसीएम निकला है अनुपात सतहत्तर और अनुपात एक का मान आठ के बराबर, तो सतहत्तर का मान सतहत्तर गुने आठ यानी कि 616 के बराबर हो जाएगा। तो कैलकुलेशन आप करना चाहते हैं तो इस तरीके से करिए, लेकिन अगर आप डायरेक्ट आंसर निकालना चाहते हैं तो सभी को आपस में गुणा कर दीजिए, यही आपका आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए, हमें बताना है नीचे दी गई संख्याओं में से कौन सी संख्या 14,161 का वर्गमूल होगा। 14,161 का हमें क्या निकालना है, वर्गमूल 14,161। अब ट्रिक समझिएगा कैसे वर्गमूल निकालते हैं हम लोग। ट्रिक देखिएगा क्या है यहाँ पे, हालांकि इसको हमने अच्छी तरह से बताया है, इसका वर्गमूल यानी कि रूट अंडर इतना का मान निकालना है। तो जब भी किसी संख्या का वर्गमूल निकालना होगा ना, तो आप पीछे से दो अंक छांटिएगा। वर्गमूल के लिए क्या करना है, पीछे से दो अंक, और घनमूल के लिए पीछे से तीन अंक छांटते हैं। अब पीछे से दो अंक छांटने के बाद जो संख्या बचेगा उसके बारे में आप सोचिएगा कि किसका वर्ग करे कि या तो 141 आ जाए या 141 से कम, ज़्यादा नहीं आना चाहिए। तो 12 का वर्ग 144 हो जाएगा, 12 का वर्ग नहीं सूट करेगा, 11 का वर्ग सूट किया तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे 11, यहाँ पे क्या लिखेंगे 11, और 11 वाला एकमात्र ऑप्शन है। देखिए यहाँ पे 12 है, है ना, शुरू का शुरू का दो अंक, यहाँ भी 12 है, यहाँ पे 13 है, 11 वाला एकमात्र ऑप्शन है तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो 119, इतना से ही आपका आंसर आ जाएगा। हालांकि कुछ कॉन्सेप्ट और यहाँ पे देखेंगे हम लोग, फिर से देखिएगा, वर्गमूल जब भी निकालना होगा तो पीछे से दो अंक छांटेंगे, पीछे से दो अंक छांटने के बाद जो बचेगा उसके बारे में सोचना है। क्या सोचना है कि किसका वर्ग करे कि या तो 141 आ जाए या उससे कम। तो अगर हम 11 का वर्ग करते हैं तो 121, 12 का 144, 12 का वर्ग सूट नहीं किया इससे ज़्यादा हो गया, 11 का सूट किया तो 11 लिखिए। अब एक चीज़ और हमें सोचना है, अब तक हम 11 लिख चुके हैं, अब एक चीज़ और हमें सोचना है कि क्वेश्चन के इकाई स्थान पर एक है तो क्या क्या हो सकता है, कौन कौन सा अंक हो सकता है, है ना, यहाँ पे कौन कौन सा अंक हम रख सकते हैं कि इकाई स्थान पर एक आ जाए। तो आप सोचिए कि ऐसा कौन सा संख्या है जिसके वर्ग करने पर इकाई स्थान पर एक आ जाए। तो एक का भी वर्ग करिएगा तो इकाई स्थान पर एक आएगा और नौ का भी वर्ग करिएगा तो इकाई स्थान पर एक आएगा, क्योंकि इसका वर्गमूल वही होगा जिसके वर्ग करने पर इतना आ जाए। तो इन तीनों अंक के बदले में इतना लिख चुके हैं। अब इकाई अंक के बारे में सोचना है कि इकाई अंक एक है तो सोचिए जरा सा कि ऐसा कौन सा संख्या हम यहाँ पे रखें जिसके वर्ग करने पर उसके भी इकाई स्थान पर एक आ जाए। तो ऐसा संख्या एक होगा या नौ होगा, मतलब यहाँ पे या तो एक होगा या नौ होगा, मतलब हमारा आंसर या तो 111 या 119। तो 119 ऑप्शन में 119 हम लोग चुन लेंगे। अब देखिए ऑप्शन नहीं रहे तो हमको हम लोग कैसे चुनेंगे, ध्यान से समझिएगा।
एक और नौ बोला है। अब इस दोनों में से कौन हमारा आंसर होगा, इसको पता करने के लिए जो 11 है, एक बार इसका हम स्क्वायर करेंगे तो 121 होगा, और एक बार इसके जस्ट बाद वाले संख्या का, बाद वाला संख्या क्या है 12, उसका स्क्वायर 144। और अब इसको देखिए कि यह जो है 141, इसके ज़्यादा करीब कि इसके ज़्यादा करीब, यानी 141 से 144 में अंतर कम है या 141 से 121 में अंतर कम है। तो 141 और 121 में 20 का अंतर, 141 144 में 3 का अंतर, मतलब यह संख्या ज़्यादा करीब है, मतलब दोनों में से बाद वाला ज़्यादा करीब है, तो इस दोनों में से बाद वाला हमारा आंसर होगा, यानी हमारा आंसर इस क्वेश्चन का क्या होगा 119। और वैसे भी वर्गमूल और घनमूल बहुत ही अच्छी तरह से निकालना हम सिखा चुके हैं एक वीडियो में, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर के आप उस वीडियो को अच्छी तरह से देख सकते हैं। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। बोला है एक पाइप किसी टैंक को सात बट्टा चार घंटे में भर सकता है, ठीक है। एक पाइप जो है वह किसी टैंक को भर सकता है कितने समय में, सात बट्टा चार घंटे में भर सकता है, ठीक है। आगे चलिए, और दूसरा पाइप, दूसरा पाइप जो है वह टैंक को पूरा भरे होने पर इक्कीस बट्टा आठ घंटे में खाली, और दूसरा जो है अगर टैंक भरा हुआ है ना तो यह आपका इक्कीस बट्टा आठ घंटे में खाली कर देगा। देखिए यह जो है खाली करने वाला है और यह भरने वाला, खाली करने वाले को माइनस से, भरने वाले को प्लस से डिनोट करेंगे। अभी तक तो बस डाटा लिखे हैं। एक पाइप किसी टैंक को सात बट्टा चार घंटे में भर सकता है और दूसरा पाइप टैंक को भरे होने पर इक्कीस बट्टा आठ घंटे में खाली कर सकता है, मतलब एक भरने वाला और एक खाली करने वाला। क्लियर। अब क्वेश्चन को हम लोग देखिए सोल्व कैसे करेंगे। इतना डाटा के हिसाब से पहले हम लोग कैलकुलेशन कर लेते हैं। हमें क्या करना है, सबसे पहले टंकी का क्षमता निकालना है। कैसे निकालते हैं, एलसीएम। तो ऊपर वाले का एलसीएम लीजिए तो सात और इक्कीस का एलसीएम कितना, इक्कीस। क्लियर, यानी टंकी का क्षमता इक्कीस लीटर। अब यह एक घंटे में पहला पाइप एक घंटे में कितना भरेगा, कैसे निकालेंगे, तो टंकी के कुल क्षमता में इसके समय से भाग करिए तो सात बट्टा कितना है चार, भाग करिए सात तिया इक्कीस, बट्टा वाला चार ऊपर जाएगा तो चार तिया बारह, तो यह एक घंटे में कितना भरेगा बारह। इक्कीस में सात बट्टा चार से भाग करिए तो सात तिया इक्कीस, बट्टा वाला चार ऊपर में गुना तो चार तिया बारह, है ना। इक्कीस बट्टा आठ से भाग करिए इक्कीस में तो इक्कीस से इक्कीस कटेगा, आठ कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। भाग करके देखिए ना, इक्कीस से भाग करिए इक्कीस बट्टा आठ में, इससे यह कटेगा, बट्टा वाला आठ ऊपर चला जाएगा, हमेशा बट्टा वाला ऊपर जाता है। तो बारह में यहाँ पे देखिए इक्कीस में सात बट्टा चार से भाग करेंगे, सात तिया इक्कीस, चार तिया बारह हो जाएगा। इक्कीस बट्टा आठ से इक्कीस में भाग करेंगे, इक्कीस से इक्कीस कैंसिल, बट्टा वाला आठ ऊपर चला जाएगा। अब इसका मतलब देख लीजिए क्या हुआ, भिन्न के रूप में देगा ना, तो यही चीज हमें बस ध्यान रखना है। इसका मतलब यह हुआ कि पहला पाइप अगर चलेगा तो एक घंटा में बारह लीटर भरेगा और दूसरा चलेगा तो एक घंटा में आठ लीटर खाली करेगा। यह खाली करने वाला है, जब भी चलेगा खाली करेगा, यह भरने वाला है, जब भी चलेगा तो भरेगा।
अब क्वेश्चन में देखिए क्या बोला है, दोनों पाइप को उस समय खोला गया जब टंकी दो तिहाई खाली था। टंकी कितना खाली है? दो तिहाई खाली है। टंकी का क्षमता इक्कीस बट्टा दो, इक्कीस है, इसका दो तिहाई ही खाली है, तो इक्कीस का दो तिहाई कितना हो जाएगा? तीन सत्ते इक्कीस, सात दूना चौदह, यानी चौदह लीटर ही खाली है। मतलब हमें पूरा टंकी नहीं भरना है, चौदह लीटर ही भरना है। दोनों पाइप को कब खोला गया? जब टंकी दो तिहाई खाली था। दो तिहाई मतलब इक्कीस का दो तिहाई मतलब चौदह लीटर खाली है, तो हमें चौदह लीटर भरना है, तो टैंक को भरने में कितना समय? तो यह चौदह लीटर भरने के लिए दोनों को खोला गया है, दोनों को खोला गया है, दो तिहाई भरने के लिए दोनों को खोला गया है। अब दोनों चलेगा तो यह भरेगा बारह लीटर, यह खाली करेगा आठ लीटर। यह भरेगा प्रत्येक घंटा में बारह लीटर या आठ लीटर खाली करेगा, तो बारह भरेगा आठ खाली होगा, यानी प्रत्येक घंटा में चार लीटर भरेगा, तो चौदह लीटर भरने में चौदह बट्टा चार घंटे का समय लगेगा। सोल्व करिए, यहाँ पे दो हो जाएगा, ऊपर में सात, सात बट्टा दो यानी साढ़े तीन घंटा, साढ़े तीन घंटा यानी कि तीन घंटा तीस मिनट का समय लगेगा इस तरीके से टंकी को पूरा पूरा भरने में। क्लियर? चलिए, तो यह था आज का आपका आखिरी क्वेश्चन। आज के लिए इतना ही, वापस मुलाकात होगी अगले दिन फिर से एक नए सेट के साथ। Thank you, जय हिंद।